दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ मौजूद हूं हरियाणा विधानसभा चुनाव के विशेष कार्यक्रम के तहत एक ऐसी विधानसभा सीट को लेकर जो 2019 से और 2024 के सेशन के दौरान पूरी तरह चर्चा में रही। एक ऐसी विधानसभा सीट जहां के विधायक अपनी पार्टी के इकलौते विधायक थे, लेकिन विधानसभा के अंदर उनका डंका बजता था। एक ऐसी विधानसभा सीट जिनके विधायक ने उपचुनाव करवा दिया, अपना इस्तीफा दे दिया, वहां पर उपचुनाव हुआ और दोबारा विधायक बनकर के फिर सदन में आ गए। मैं आपसे बात कर रहा हूं सिरसा लोकसभा की, सिरसा जिले की विधानसभा सीट एलनाबाद को लेकर। एलनाबाद सीट 2019 से 24 के सेशन के दौरान में, यानी कि इन पाँच साल में हर विधानसभा सत्र के दौरान चर्चा में रही। मुद्दा चाहे कोई भी हो, abhay singh chautala जो वहां के विधायक रहे, इंडियन नेशनल लोकदल के इकलौते एकमात्र विधायक, लेकिन सदन के अंदर उनकी आवाज़ तमाम उन पार्टियों के बराबर गूंजती थी जिनके बड़ी संख्या में विधायक थे। abhay singh chautala जो विधानसभा के अंदर अपनी बात को बुलंदी से रखते थे, abhay singh chautala जिन्होंने विधानसभा के अंदर सरकार को घेरने में जहां पूरी ताकत लगाई, वहीं विपक्ष को भी उन्होंने कई बार, भूपेंद्र सिंह हुड्डा और पूरी समूची कांग्रेस को उन्होंने कई बार कटघरे में खड़ा किया। abhay singh chautala जितनी बुलंदी से बोलते थे उतने तथ्यपरक बात भी करते रहे। abhay singh chautala एकमात्र विधायक हरियाणा के हुए जिन्होंने किसान आंदोलन के समर्थन में विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। विधानसभा से त्यागपत्र हुआ, किसान जो कृषि कानून थे वो वापस हुए और abhay singh chautala दोबारा चुन करके विधानसभा के अंदर पहुंचे। भारतीय जनता पार्टी के गोविंद कांडा का उनसे कड़ा मुकाबला हुआ, लेकिन दस हजार से भी ज़्यादा मतों के अंतर से जीत करके फिर से विधानसभा में आए। मैं आपसे चर्चा में हूं कि 2024 को लेकर आखिर एलनाबाद का अब मूड क्या है, 2024 के चुनाव के अंदर एलनाबाद के समीकरण क्या बन सकते हैं। और राजनीतिक गलियारों में एक बड़ी चर्चाएं हैं। चर्चा इसलिए कि abhay singh chautala का एक बयान चर्चा में है। abhay singh chautala ने सिरसा प्रवास के दौरान, उनको जो सिरसा में थे अभी दो दिन पहले, और उन्होंने वहां पर मीडिया कर्मियों के साथ जो बातचीत की उसके अंदर उन्होंने भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा पर करारे प्रहार किए। भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा को बाप बेटा कहते हुए उन पर तीखे तंज कसे और तब से चर्चा में एक बार फिर आ गए कि एलनाबाद के अंदर विधानसभा चुनाव को लेकर मुकाबला क्या होगा। राजनीतिक क्षेत्रों में चर्चा ये चलने लगी कि क्या abhay singh chautala को घेरने के लिए भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस कोई बड़ी रणनीति बनाएंगे।
मैं आपको बताता चलूं कि इंडियन नेशनल लोकदल के जो नेता हैं abhay singh chautala, जो बहुजन समाज पार्टी के साथ चुनाव लड़ने जा रहे हैं गठबंधन में चुनाव के तहत, जो ये सपने संजोए हुए हैं कि हरियाणा के विधानसभा के अंदर वो एक तीसरी ताकत बनकर उभरेंगे। abhay singh chautala का एलनाबाद से विधानसभा चुनाव लड़ना तय है। अपनी पार्टी से यानी कि इनेलो बसपा गठबंधन से वो एलनाबाद से चुनाव लड़ेंगे। हालांकि उनकी बात उचाना को लेकर भी है, लेकिन एलनाबाद तय है, एलनाबाद से वो चुनाव लड़ेंगे। और उनके मुकाबले जो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट होंगे, जो भाजपा के प्रत्याशी हैं, वो वो नेता हैं जो कभी नेता कम और मैनेजमेंट संभालने वाले ज़्यादा रहे। पहला चुनाव लड़ेंगे वो भी। abhay singh chautala के मुकाबले वो ताऊ देवीलाल और ओम प्रकाश चौटाला परिवार में अजय सिंह चौटाला की स्टपनी के रूप में काम कर किया करते थे। स्टपनी मैंने इसलिए कहा कि अजय सिंह चौटाला के नियरेस्ट डियरेस्ट लोगों में शामिल थे भाजपा के नेता मीनू बेनीवाल। मीनू बेनीवाल ही वो नेता थे जिन्होंने कि जजपा और भाजपा का गठबंधन के अंदर भूमिका निभाई। मीनू बेनीवाल ही एक कड़ी थे भारतीय जनता पार्टी और जननायक जनता पार्टी के बीच। लेकिन वक्त का जो पहिया घूमता बड़ी तेजी से घूमता है। वो पहिया ऐसा घूमा कि वो मीनू बेनीवाल जो अजय सिंह चौटाला और अजय सिंह चौटाला परिवार के यानी कि dushyant chautala, दिग्विजय चौटाला, नैना चौटाला के खासम खास सिपा सलार हुआ करते थे, वो उनसे दूर हो गए। और इधर मीनू बेनीवाल अजय सिंह चौटाला परिवार से दूरी बना करके पहुंच गए धीरे धीरे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के नज़दीक। और एक समय वो आ गया जब मीनू बेनीवाल भाजपा के चाणक्यों में शामिल हो गए। अगर मैं कहूं कि मीनू बेनीवाल की गिनती भी भाजपा के हरियाणा के चाणक्यों में है, क्योंकि चाहे वो एलनाबाद का उपचुनाव रहा हो जिसमें कि गोविंद कांडा के साथ मिलकर कदम ताल की हो, चाहे वो आदमपुर का उपचुनाव रहा हो जहां पर मीनू बेनीवाल को पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने भेजा था अपना सारथी बना करके, फिर चाहे वो उपचुनाव गोहाना बड़ौदा कहीं भी रहा हो, हर जगह पर मीनू बेनीवाल की एक भूमिका रही। अब चर्चा है कि मीनू बेनीवाल वहां पर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट होंगे, लगभग ये भी तय है। तीसरी बात आ जाती है कांग्रेस की। कांग्रेस यहां पर कौन से नेता को चुनाव लड़ाएगी? भरत सिंह बेनीवाल यहां पर कांग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़ते रहे हैं, विधायक बनते रहे हैं। और भरत सिंह बेनीवाल के मुकाबले पवन बेनीवाल भी उन्हीं के परिवार से आते हैं, वो भी वहां पर चुनाव लड़ते रहे। पवन बेनीवाल उपचुनाव में भी कैंडिडेट थे। और अगर मैं आपसे बताऊं तो इस चुनाव में भी, यानी कि जो अब जो चुनाव आना है 2024 का, इस चुनाव में भी बेनीवाल ब्रदर्स यानी कि भगत सिंह बेनीवाल और इधर दूसरी तरफ पवन बेनीवाल, दोनों ये भी कैंडिडेट हैं कांग्रेस की तरफ से। हालांकि नाम और भी हैं, लेकिन इनका भी नाम प्रमुखता से लिया जाता है कि ये भी कांग्रेस के कैंडिडेट के रूप में शामिल हैं।
एलनाबाद में एक नाम हनुमान जाखड़ का भी है, एक नाम संतोष बेनीवाल का भी है। ये कई सारे नाम हैं एलनाबाद के अंदर, लेकिन कांग्रेस की तरफ भी लोगों की निगाहें हैं कि आखिर कांग्रेस कौन सा चेहरा लाएगी। जो एलनाबाद का चेहरा बनेगा, क्या वो कुमारी सैलजा की पसंद से बनेगा और या फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा का इसमें आधिपत्य रहेगा, भूपेंद्र सिंह हुड्डा के चहेते को टिकट मिलेगी। राजनीतिक लोगों में एक चर्चा और भी है कि क्या abhay singh chautala को घेरने के लिए यहाँ पर कोई और रणनीति बन सकती है। राजनीतिक गलियारों में एक चर्चा ये भी है कि क्या abhay singh chautala को घेरने के लिए कांग्रेस अपना कैंडिडेट कोई कमजोर दे सकती है और या फिर चौटाला, दूसरा चौटाला परिवार यानी कि अजय सिंह चौटाला, dushyant chautala के परिवार से कोई नई रणनीति सामने आ सकती है। क्योंकि एलनाबाद का चुनाव इस चुनाव के अंदर भी यानी कि 2024 के चुनाव में भी कई मायनों से अहम होगा, कई मायनों से अहम माना जाएगा इस चुनाव को, क्योंकि ये जो चुनाव है 2024 का विधानसभा चुनाव, इसमें एक एक विधानसभा सीट पर खासकर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की नज़र रहेगी। दोनों पार्टियों की नज़र रहेगी कि दोनों पार्टियों में अगर सीधा मुकाबला ना हो तो फिर कांग्रेस चाहेगी कि ऐसा कैंडिडेट, ऐसे नेता बनकर के आएँ, अगर वक्त जरूरत पड़े तो उनकी मदद कर दें। तो भारतीय जनता पार्टी की रणनीति ये रहेगी कि ऐसे नेता चुन करके आएँ, अगर उनको कहीं जरूरत पड़ जाए तो वो उनके साथ दिख जाएं। क्योंकि 2024 के चुनाव को लेकर माना जा रहा है कि ये चुनाव तलवार की धार का चुनाव है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है, एक तरफ कांग्रेस है। जिसका मैनेजमेंट बेटर होगा, राजनीतिक लोग कहते हैं कि बाजी वो मारेगा। और इस लिहाज से मैं आपको बता रहा था कि क्या एलनाबाद सीट भी भाजपा और कांग्रेस की नज़र में कितनी अहम रह सकती है, क्योंकि यहाँ पर abhay singh chautala विपक्ष के चेहरे के तौर पर होंगे, जो दोनों पार्टियों का विपक्ष है। आपको क्या लगता है कि 2024 के चुनाव में भी abhay singh chautala उतने मजबूत होंगे? आपको क्या लगता है कि क्या बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन होने के बाद इंडियन नेशनल लोकदल की ताकत में कोई इजाफा हुआ है? और आपको क्या लगता है कि क्या एलनाबाद में abhay singh chautala को घेरने के लिए किसी प्रकार के समझौते भी हो सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।